डॉक्टर का कहना है कि पिछले कुछ सालों में कैंसर का एलाज असान हो गया है। यही कारण है कि कैंसर का पता सही समय पर चल जाता है और उसका एलाज संभब हो पाता है। इसके लिए unhealthy lifestyle जादा smoking और दूसरे कारण जिम्मधार है। कई मामलों में देखा गया है कि एक बाद ठीक होने के बार, कैंसर दुबारा से हो जाता है, वहीं दूसरे औग में बढ़ने लग जाता है। इसके भी कई सारे कारण हैं, दुबारा से कैंसर होने के कुल्मला के साथ कारण है। अनहेल्धी लाइफस्टाइल की वजय से एक बारे ठीक होने के बार दुबारा से cancers होने का खत्रा बढ़ता है. जादा smoking और तम्हालगूं को से cancers का जोखिम उठाना पड़ता है. ठीक होने के बारे बारे इनका सेवन करना cancers का खत्रा बढ़ा देता है. कई मामलो में family history में भी कई तरह से cancer होने की वज़ा से दुबारा किसी अन्य cancer का जोखी मुठाना पड़ता है कई बार इलाज के बार cancer cells शरीर में रह जाते हैं और दुबारा से activate हो जाते हैं महिलाओं में कम उम्र में जादा IPA की गोलियां लेने से भी कैंसर का खत्रा बढ़ता है मिलावत वाली चीजों खाने से भी दुबारा कैंसर हो सकता है कैंसर की जाज के लिए PET स्कैन होते हैं जब कैंसर ठीक हो जाता है तो डॉक्टर हर साल इसका करने के लिए बोलते हैं इस जाज को करने के बाद भी कैंसर दुबारा हो सकता है तो कैंसर क्या इलाज होने के बाद भी आपको अपना इलाज कराना पड़ता है सारे टेस्ट कराने पड़ते हैं ताकि आपके शरीर में दुबारा से कैंसर ना है